कि गया, बोध गया तो आप जानते हैं कितना पौराणिक स्थल है और किस तरह से बोध गया में भगवान बुद्ध को ज्ञान हुआ, तो वो जगह है। और गया तो आप जानते ही हैं, एकदम ऐतिहासिक जगह है वहाँ पर। और उस जगह पर से, और आज अभी हाल में जब वहाँ पर 9 तारीख से होने वाला है, तो देश भर ही नहीं है, कितने जगह से लोग आते हैं। तो क्या ये सब है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है, लेकिन पानी का संकट। और उस तरह से देखिए राजगीर, तो राजगीर तो जब देश एक था बहुत माने हजारों साल पहले, तो राजगीर ही राजधानी थी, तो वहाँ भी पानी का संकट होता है। तो वहाँ पर देखते हुए, और सबके रास्ते से जा रहा था नवादा से, तो वहाँ पर भी किसी तरह का संकट न हो, तो हम लोगों ने तय किया कि गंगा नदी का पानी हम लोग वहाँ पर पहुँचाएंगे हर जगह। तो ये जब हम लोगों ने सोचा, हम बहुत पहले एक बार सोचे थे, लेकिन हमारे अधिकारीगण उस पर बहुत काम नहीं किए। लेकिन इधर जब हम लोगों ने शुरू किया था, काम अपना शुरू किए थे, तो उसमें फिर हम लोगों की तरफ से हम लोगों ने एक जल डैश जीवन डैश हरियाली अभियान किया था कि जब तक जल है और हरियाली है तभी जीवन सुरक्षित है। ये काम किया था। उसी समय हमने तय किया कि भाई वहाँ पर पानी का संकट रहता है, अब बाकी जगह तो हर घर नल का जल हम पहुँचा रहे हैं, लेकिन गंगा जल वहाँ पहुँचाएंगे, जैसे वो भी पवित्र जगह है तो गंगा जल भी वहाँ पर पहुँचाएं। तो इसके लिए जब काम करने का सोचा तो सबसे पहले अपने अधिकारियों को हमने आपके यहाँ भेजा, क्या कि वहाँ पर जब आपने दो नदियों से जब पहुँचा दिया घर घर में पानी, तो इसीलिए हमको लगा कि आप बहुत बड़ा काम किए। इसलिए हमने यहाँ से अधिकारियों को भेजा कि भाई देखो कैसे काम किए। हम अगर गंगा जल पहुँचाना चाहते हैं इन चार जिलों में, चार जगहों पर, तो वहाँ से देखो, वहाँ से लोग लेकर के आए। और आपके यहाँ जो काम किया वैसे एक्सपर्ट्स को भी हम लोग लाए, और अब देखिए बहुत तेजी से काम हो रहा है। तो मतलब समझ लीजिए कि हम लोग बहुत जल्दी इस साल के में ही तक पहुंचा देंगे लोगों तक। तो ये सब काम हम लोग कर रहे हैं और आपके यहाँ जो काम हुआ, इसलिए हम जरा चर्चा कर देना चाहते थे कि भाई आप ही ने ऐसा काम किया और हम लोगों के मन में ये बात थी, तो वहाँ देख करके कहा कि भाई कैसा बढ़िया कि दो नदियों से आपने जो सारा काम किया, तो बहुत बड़ी बात है। अब कैसे इतना बड़ा बड़ा काम आप किए हुए हैं साहब, कैसे कोई आपके बारे में आपको क्रिटिसाइज करता है, हमको समझ में नहीं आता है। जिनको काम नहीं करना है, खाली प्रचार प्रसार करना है, वैसे ही लोग इस तरह की बात करते हैं। कौन सा काम कर रहे हैं?
कोई काम होता है साहब, खाली सब चीज होता है। अब राज्यों को तो पैसा घट रहा है, पहले जितना मिलता था उससे भी कम घट रहा है, लेकिन फिर भी पता नहीं क्या हो रहा है। अब भाई हम लोग तो चले गए थे फिर लौट आए, तो इसलिए तो अलग बात है जो देख रहे हैं हम लोग हालचाल। अब कहा भाई बिहार इतना पिछड़ा राज्य है, आप बोलिए हम लोग कितने दिन से कह रहे थे विशेष राज्य का दर्जा दीजिए, तो विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला। अगर विशेष राज्य का दर्जा मिला होता तो आप समझिए तो यहाँ के लोग जो हैं, इस जिले के लोग, बिहार के कितना बढ़िया काम करके कितना मेहनत करते हैं। हम लोग जब से मेहनत किए हैं तब से ही लोगों की आमदनी बढ़ने लगी है। लेकिन विशेष राज्य का दर्जा अगर मिल गया होता तो आज कितना आगे बढ़ा होता और राज्य के विकास, देश के विकास में भी कितना इसका ज़्यादा योगदान होता। तो ये सब काम तो हम लोग करते रहे। और आपको बता दें कि भाई हैदराबाद से बहुत पुराना संबंध है हमारा। जब हम पहली बार एमएलए जीत करके यहाँ पर आए थे पचासी में, तो छियासी में आपके हम गए थे हैदराबाद में। वहाँ पर जो आपका है कृषि एवं ग्रामीण विकास में जाक जो है आपका, उसी में प्रशिक्षण के लिए हमारे यहाँ विधानसभा से कई सदस्यों को कहा गया। हमने कहा कि ना ना हम तो जरूर जाएंगे। तो हम पहली बार छियासी में वहां जा करके सब सीखे थे हम कि कितना बढ़िया काम आप कर रहे हैं कृषि और इसके। और बाद में जब हम लोगों को मौका मिला तो आप जान लीजिए हम लोगों ने आपका जैसे National Institution of Rural Development था, हमने यहाँ पर डीएमआई बनाया है, डेवलपमेंट ऑफ मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट। आपके यहाँ जो जाकर के हम देखे थे तभी मेरे मन में उसी समय से भाव था। और जब यहाँ काम करने का मौका मिला तो हमने यहाँ पर डीएमआई बनाने का निर्णय किया। तो देखिए आपके यहाँ तो हम लोग कितना, जब केंद्र में मंत्री थे श्रद्धेय अटल जी की सरकार में, तो बहुत मानते थे ना हम लोगों को। अब आजकल की बात छोड़ दीजिए, उनके नेतृत्व में हम लोग काम करते थे, इतना मानते थे, जो भी डिपार्टमेंट उन्होंने दिया था, चाहे कृषि का विभाग हो, चाहे हम लोगों को रेल का हो, कुछ भी काम आप दिया, इतना एक एक चीज को मानते थे। और साहब उसके लिए तो हम पूरे देश में घूमते थे। तो आपके राज्य के कौन हिस्सा में हम नहीं गए।